क्वेश्चन दिया है cyclohexene on ozonolysis followed by reaction with zinc dust. देखिए ozonolysis कराया जा रहा है किसके प्रेजेंस में, zinc dust एंड वाटर। तो मतलब ये कौन सा ozonolysis हो गया, ये हो गया आपका रिडक्टिव ozonolysis. कौन सा ozonolysis कराया जा रहा है, reductive ozonolysis. Only one time आपको ऑक्सीडेशन reaction कराना है, किसका, cyclohexene का, ठीक है। और जब ozonolysis कराया गया तो बनने वाला सब्सटेंस क्या हो रहा है भाई, आपका मिला ई, ई आपको प्रोडक्ट मिला। Compound E on further treat further treatment with aqueous KOH, E का ट्रीटमेंट फिर से कराया जा रहा है एक्वस KOH के साथ में, यील्ड्स एफ, ठीक है, एफ मिलता है और आइडेंटिफाई करना है हमें एफ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, हम केमिकल reaction लिख लेते हैं। ये आपका cyclohexene है, cyclohexene, और reaction कराया गया किसके साथ में, आपका ओ थ्री जेड एन, ये आपका रिडक्टिव ozonolysis है, जेड एन ये हो गया आपका एच टू। तो बनने वाला प्रोडक्ट क्या होगा, ई, और फिर इसके बाद में यहाँ पे डाला गया के ओ एच, ये आपका एक्वस है, तो बन गया एफ, ठीक है। आपको एफ आइडेंटिफाई करना है, अच्छा खासा सीक्वेंस reaction दिया हुआ है, ठीक है। चलिए reaction कंप्लीट करते हैं भाई। यहाँ पे जो आपका cyclohexene दिया है, लीजिए मैंने cyclohexene दिया, लिख दिया, और यहाँ पे मैंने कराया, करा, मुझे कराना है रिडक्टिव ozonolysis, मतलब ओनली वन टाइम आपको रिडक्शन कराना है, नहीं सॉरी ऑक्सीडेशन कराना है। तो जहाँ कहीं भी डबल बॉन्ड डले तो वहाँ पे दोनों को कट करिए और दोनों साइड के दोनों बॉन्ड को ब्रेक करेंगे और दोनों साइड हम ऑक्सीजन अटैच कर देते हैं। इस कार्बन के पास में क्या हाइड्रोजन होगा, है एक हाइड्रोजन होगा, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन होना चाहिए। तो इसको मैं ये सी एच ओ, इस कार्बन के पास में भी एक हाइड्रोजन होगा तो सी एच ओ, ठीक है, ये आपका एल्डिहाइड वाला ग्रुप आ जाता है। तो यहाँ पे आपका ये C double bond O and H लिख दिया, और फिर इसके बाद में यहाँ पे हो गया, इसको मैं थोड़ा अच्छे से लिख देता हूँ इसको, और फिर इसके बाद में ये आपका सी डबल बॉन्ड ओ और ये आपका एच हो गया, ठीक है। ये बनना चाहिए रिडक्टिव ozonolysis कराने के बाद में, ठीक है। अब ध्यान देना है, इसका reaction कराना, करा, कराया जाना है किसके साथ में, स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में। ये आपका क्या है, के ओ एच, और ये है आपका एक्वस, अरे एल्कोहलिक नहीं है, एक्वस है। अब देखिए एल्डिहाइड कीटोन की reaction जब कभी भी आप स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में कराएंगे तो दो तरह की reaction पॉसिबल होती है। एक होती है या तो कैनिजारो reaction, या तो होती है आपका एल्डोल कंडेंसेशन। कैनिजारो reaction में क्या होता है, अल्फा कार्बन होना, अल्फा कार्बन में लगा हुआ हाइड्रोजन एब्सेंट होना चाहिए, मतलब अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए। अगर अल्फा हाइड्रोजन है तो वहाँ पर कौन सी रिएक्शन होगी, एल्डिहाइड नहीं सॉरी एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन होगी। तो इस कार्बोनिल ग्रुप का जो नेक्स्ट कार्बन है अल्फा कार्बन है, क्या यहाँ पर हाइड्रोजन प्रेजेंट है? हाइड्रोजन प्रेजेंट है तो अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो यहाँ पर कौन सी रिएक्शन होगी, एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, एल्डोल कंडेंसेशन के केस में आप लोगों ने सीखा होगा कि जैसे मेरे पास में अगर दो मॉलिक्यूल हैं सी एच थ्री और ये आपका C double O N H हो गया, ठीक है, टू मॉलिक्यूल्स हमेशा पार्टिसिपेट करते हैं, और एक मॉलिक्यूल और ले लिया जैसे आपका ये सी एच, ठीक है, ये एच और ये एच हो गया और ये आपका सी डबल ओ और ये एच हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या सीखा होगा आप लोगों ने कि एक मॉलिक्यूल का जो कार्बोनिल ग्रुप है उसका ऑक्सीजन हटाते हैं, दूसरे मॉलिक्यूल का जो अल्फा कार्बन है उससे हम हाइड्रोजन हटाते हैं, तो एच टू निकल गया। जहाँ से इस कार्बन ने दो बॉन्ड ब्रेक किए, इस कार्बन में दो बॉन्ड ब्रेक किए, तो जो कार्बन बॉन्ड ब्रेक करते हैं तो वही कार्बन क्या करते हैं, नया बॉन्ड बनाते हैं। तो ये दोनों डबल बॉन्ड से कनेक्ट हो जाएंगे, तो जो बनने वाला सब्सटेंस होगा सी एच थ्री, ये सी एच हो गया और यहाँ पे आ जाएगा डबल बॉन्ड, यहाँ पे ये सी एच ही बचा और ये हो गया सी डबल बॉन्ड और ये आपका एच हो गया। ये कार्बोनिल ग्रुप है, एल्डिहाइड वाला ग्रुप है, इसका नेक्स्ट ये आपका अल्फा कार्बन, ये बीटा कार्बन, तो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड मिलता है, ठीक है। इसी तरह से इस रिएक्शन को कंप्लीट करते हैं। ये आपका एक ही कंपाउंड में दो कार्बोनिल ग्रुप, दो एल्डिहाइड ग्रुप डले हैं, तो मैं क्या करता हूँ कि इस कार्बोनिल ग्रुप का जो नेक्स्ट कार्बन है अल्फा कार्बन, यहाँ से अल्फा कार्बन से मैं क्या करता हूँ, एक कार्बन ग्रुप से मैं ऑक्सीजन हटाता हूँ एल्डिहाइड ग्रुप से, और एक दूसरे एल्डिहाइड ग्रुप का जो नेक्स्ट कार्बन है अल्फा कार्बन, वहाँ से मैं हाइड्रोजन हटाता हूँ। तो ये आपके हाइड्रोजन हटा दिया मैंने। तो इस कार्बन ने दो बॉन्ड ब्रेक किए, इस कार्बन में दो बॉन्ड ब्रेक किए, तो क्या ये दोनों डबल बॉन्ड बनाएंगे? ऑफकोर्स डबल बॉन्ड बनाना चाहिए भाई, वैलेंसी तो सेटिस्फाई करेंगे नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये रिंग क्या हो जाता है, यहाँ से क्लोज हो जाता है। तो मैं नंबरिंग कर देता हूँ, ये फर्स्ट है, सेकेंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ रहेगा, ठीक है। फर्स्ट में आपका ये ग्रुप आपका एल्डिहाइड वाला ग्रुप लगा है, आसान रहेगा आंसर करना। तो मैं फाइव मेंबर की रिंग बना लेता हूँ, ये फाइव मेंबर का रिंग हो गया, ठीक है। ये फर्स्ट, सेकेंड, ये थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ हो गया। फर्स्ट वाले में क्या लगा हुआ है, एल्डिहाइड ग्रुप लगा दिया। फर्स्ट वाला किससे कनेक्ट हो गया, फिफ्थ थे, तो यहाँ पे बोलिए डबल बॉन्ड आना चाहिए नहीं आना चाहिए, डबल बॉन्ड आ गया, बाकी पोर्शन बिल्कुल सेम है, ठीक है। यहाँ पे जो आपका एल्डिहाइड वाला ग्रुप था इसके रिस्पेक्ट में नेक्स्ट अल्फा या बीटा अनसैचुरेटेड, इसके रिस्पेक्ट में ये आपका अल्फा और ये बीटा अनसैचुरेटेड, ठीक है, एल्डिहाइड मिल गया, तो ये प्रोडक्ट मिला, ठीक है। अब ये प्रोडक्ट कहीं ये जो आपका कौन सा होगा, एफ प्रोडक्ट होगा, और ये आपका कौन सा प्रोडक्ट है, ई प्रोडक्ट हो गया। रिएक्शन तो कंप्लीट हो गया। चेक कर लेते हैं कोई ऑप्शन है क्या, तो देख सकते हैं कि ये फर्स्ट ऑप्शन में एल्डिहाइड ग्रुप का जो नेक्स्ट कार्बन है अल्फा कार्बन या बीटा कार्बन, अल्फा बीटा, ये ठीक है, तो A option is the right answer.